हरियाणा में चुनाव का आगाज हो चुका है। अब टिकटों को लेकर नेता दिल्ली के चक्कर काट रहे हैं। अब चक्कर काटने में कितने सफल हो पाते हैं वो टिकट लेने में, ये तो देखने वाली बात होगी। अभी तक ना ही bjp ने और ना ही Congress ने कोई भी टिकटार्थियों की सूची जारी की है। तो इसी कड़ी में हम Congress की बात करते हैं। Congress की बात करते हैं सोनीपत। सोनीपत से जो कि सीटें हैं, छः सीटों छः सीटों की बात करें तो सोनीपत सिटी सोनीपत सिटी की बात करें तो टिकट किसको मिल सकता है? सोनीपत से सुरेंद्र पवार यहाँ के मौजूदा विधायक हैं। हालांकि वो ईडी के केसों के कारण यहाँ जेल में है, तो इस कारण उनका चुनाव लड़ना असंभव बताया जा रहा है। तो इस कड़ी में वो अपनी पुत्र वधू समीक्षा पवार को चुनाव में उतार सकती है। अब कर rai की बात करते हैं, rai हलके से। rai हलका एक हॉट सीट बना हुआ है, क्योंकि यहाँ यहीं से bjp के प्रदेश अध्यक्ष mohan lal badoli आते हैं और उन्होंने अभी तक चुनाव लड़ने का तो ऐलान किया नहीं है। ये तो समय ही बताएगा वो कहाँ से चुनाव लड़ते हैं। फिलहाल यहाँ से Congress के पैनल में सिर्फ दो ही नाम है, जय तीर्थ दहिया जो कि पूर्व विधायक और जसपाल अंतिल जो कि युवा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। जय तीर्थ दहिया का नाम सामने आता है तो मगर वो दो बार चुनाव हार चुके हैं, तो इस कड़ी में जो कि Congress ने अपना नियम बनाया हुआ है, जो दो बार चुनाव हार चुका है उसको टिकट नहीं मिलेगा। यह तो समय बताएगा। अब दूसरा नाम आता है जसपाल अंतिल। जसपाल अंतिल पीसीसी के डेलीगेट भी है, हुड्डा के खास भी माने जाते हैं और युवा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो अब rai से मजबूती देखने को मिल रही है, तो हॉट सीट होने के कारण यहाँ पे दो ही नामों में अब मुख्य रूप से टक्कर देखने को मिलेगी, जय तीर्थ दहिया और जसपाल अंतिल में। तो अब गन्नौर की बात करते हैं। गन्नौर से पैनल में सिर्फ एकमात्र एक ही नाम भेजा हुआ है जो कि Congress स्क्रीनिंग कमेटी में आया हुआ है, सिर्फ एकमात्र नाम है, वो है कुलदीप शर्मा का पूर्व स्पीकर। तो यहाँ से उनका टिकट मजबूत है और उनको टिकट मिलेगा। खरखोदा की बात करें तो यहाँ से Congress के पैनल में केवल एक ही नाम यहाँ से भेजा हुआ है, तो वो ये वो यहाँ के विधायक है जयबीर वाल्मीकि, लगभग उनका टिकट पक्का ही माना जा सकता है। अब गोहाना की बात करें तो गोहाना की बात करें तो यहाँ से जगबीर मलिक को टिकट पक्का ही मानकर चला जा रहा है, क्योंकि वो गोहाना से पांच बार विधायक चुन चुने जा चुके हैं, तो जगबीर मलिक का टिकट मिलना लगभग तय है। तो अब बात करें बड़ौदा vidhansabha की। बड़ौदा vidhansabha की बात करें तो यहाँ से पैनल में दो नामों पर चर्चा हो रही है। विधायक इंदुराज नरवाल जिन्होंने उपचुनाव जीता था और जितेंद्र सिंह हुड्डा, जितेंद्र सिंह हुड्डा उर्फ जीता। तो बातचीत करें इंदुराज नरवाल जो कि मौजूदा विधायक और उपचुनाव में जीत कर आए थे, जितेंद्र हुड्डा जो कि पूर्व मंत्री श्री कृष्ण हुड्डा के बेटे हैं, अब उन्होंने चुनाव।